सो, आज के ये दोनों DIYs आपको कैसे लगे हैं मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा और आप मुझे INSTAGRAM और FACEBOOK पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। Hello everyone, welcome back to my channel, this is Ashwini और आज मैं आपके साथ बहुत ही प्यारे से मिरर DIY आइडिया शेयर करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने यूज़ की है वाइट सीमेंट। आप चाहे तो वॉल पुट्टी का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और मिरर और वाइट सीमेंट को यूज़ करके मैंने बहुत ही प्यारे से DIYs बनाए हैं। I hope you guys are loved it. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, ये Cardboard Roll ना मुझे कुछ दिनों पहले ही मिला था और मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इसके ऊपर क्या बनाने वाली हूँ। तो आज मैं आपके साथ ये DIY शेयर करूँगी। ये ना एकदम हम एक्सपेंसिव लुकिंग जो वास आते हैं उस तरह का कुछ बनाएंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि ये घर पे बनाया है और इतना ही बढ़िया लगने वाला है। तो मैं इसके ऊपर ना पहले इसके जो भी एजेस थे वो ख़राब वाले उसको मैंने कट करके निकाल दिया है और अब इसे फिनिशिंग कर रही हूँ मास्किंग टेप लगाकर। आप चाहे तो ना फेविकॉल और पानी का एक घोल बना दीजिए और न्यूज़पेपर यहाँ पर स्टिक कर सकते हैं, बट उससे ड्राई करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो ये मास्किंग टेप ना काफ़ी इजी हो जाता है। तो मैंने फटाफट से इसको फिनिशिंग कर लिया है एंड ये Cardboard Roll ना काफ़ी थिक है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग और स्टर्डी है। तो मैं नीचे से इसको ना एक सपोर्ट और दे रही हूँ ताकि जब भी हम इसे उठाए और रखें तो काफ़ी कंफर्टेबल हो जाए हमारे लिए। तो मैं नीचे से जो वुडन का एक पीस मेरे पास बचा था वो मैं लगाऊंगी और ये कुछ मिरर्स है मेरे पास जिससे मैं इसे डेकोरेट करने वाली हूँ। और अब मैं सबसे पहले मैं दो साइड पर बॉर्डर बना कर लूँगी। ऊपर और नीचे के साइड से मैंने इक्वली डिस्टेंस छोड़ा है और बीच में कुछ इस तरह से वेवी पैटर्न बना लिया है। पेंसिल से बनाया है इसलिए आपको नहीं दिखेगा, बट जब मैं पैटर्न बनाऊंगी तो अब अच्छे से विजिबल आपको हो जाएगा। तो अब यह है कुछ मिरर्स। तो यहाँ पर मेरे पास जो भी मिरर्स है वो मैं ले रही हूँ और ये जो है ना इनका थिकनेस काफ़ी ज़्यादा है। तो दो तरह के मिरर्स है मेरे पास, ये है राउंड एंड जो एक डायमंड थे और उससे भी एक छोटे डायमंड वाले शेप है मेरे पास, तो उनको मैं यूज़ कर लूँगी। और यहाँ पर देखिए अभी फेविकॉल मेरा ख़त्म हो गया था तो मैं इसमें फटाफट से अपने पास जो फेविकॉल है वो हमेशा मैं इस छोटी वाली बॉटल में भर के रख देती हूँ यूज़ करने के लिए। तो हमेशा मैं क्या करती हूँ ना कि हाफ लीटर का जो फेविकॉल का पैक होता है वो लाकर इस बड़ी वाली बॉटल में भर देती हूँ और जब भी मुझे चाहिए होता है मैं इस छोटी सी बॉटल में निकाल कर उसे यूज़ करती हूँ। तो आज मुझे याद ही नहीं रहा और मैंने फेविकॉल इसमें जब डालने की कोशिश की तो उसमें फेविकॉल ही नहीं था। तो चलिए अब फेविकॉल का मैंने यहाँ पर लगा दिया है और मिरर को लगाना स्टार्ट कर दिया है। राउंड मिरर से मैंने स्टार्ट किया है और जो मैंने बॉर्डर बनाई थी ना उनके बीच में मैं ये मिरर्स लगा दूँगी। तो सबसे पहले आउटलाइन बना लेंगे और बाद में जो भी इसका अंदर का साइड है उसे हम फिल करते जाएंगे।
तो बीच में का जो पोर्शन है वहाँ पर मैं सर्कुलर मिरर यूज़ कर रही हूँ, यानी कि राउंड मिरर्स, और उन्हें अच्छे से फिल कर दूँगी। आप चाहे तो जो मिरर्स के कटआउट्स होते हैं ना, टुकड़े वाले मिरर्स, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इसे बना सकते हैं, क्योंकि ये इतना बड़ा है और इतने सारे आपको मिरर्स लगने वाले हैं ना, तो आपको अच्छे खासी क्वांटिटी में आपके पास मिरर चाहिए। तो मैंने ना कुछ दिनों पहले ही मिरर्स यहाँ पर ला के रखे थे और मैं बहुत दिनों से ये वाला प्रोजेक्ट जो है प्लान कर रही थी, बट ये कार्डबोर्ड मुझे नहीं मिल रहा था। फिर मैंने सोचा कि इसको मुझे बनाना है, तो फिर मैं पीवीसी पाइप लेने का सोच रही थी। ऐसे पीवीसी पाइप आपको आराम से मिल जाते हैं। अगर आप भी इसे बनाना चाहते हैं और अगर आपके पास कोई कार्डबोर्ड नहीं है तो आप पीवीसी पाइप से भी इसे बना सकते हैं। तो अब मेरे पास ये कुछ डायमंड शेप के मिरर हैं जिन्हें मैं नीचे के साइड में लगाने वाली हूँ, और जो राउंड शेप के मिरर थे उनसे मैंने ना ऊपर के साइड में बॉर्डर क्रिएट कर दी है, बट बहुत ऊपर नहीं लगाया है, थोड़ा सा गैप मैंने रखा है। वो क्यों रखा है वो आगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए ऊपर के साइड में कुछ मैंने ये डायमंड शेप के मिरर इस तरह से क्रॉस लाइंस में लगा दिए हैं, और अब इनके बीच में ना मैंने कुछ लगाना था डिफरेंट तरीके से, इसलिए मैंने ये स्पेस छोड़ा है। तो इस तरह से मैं ये स्लांटिंग लाइन में लगा रही हूँ डायमंड शेप के मिरर्स, और इसे ना ऊपर के साइड में कवर कर दूँगी। तो इनके बीच में मैंने जो गैप रखा था वहाँ पर मैं जो राउंड शेप के मिरर थे उससे एक फ्लावर बना दूँगी, और इसी तरह से सेम पैटर्न जो है जहाँ जहाँ मैंने ऊपर के साइड में गैप रखा है वहाँ पर मैं फ्लावर्स बनाते जाऊँगी और इसे कंप्लीट कर लूँगी। अब बचा है नीचे का पोर्शन और ऊपर का ये गैप, तो इसे भी हम फिल कर देंगे विथ यूजिंग अदर मिरर्स। तो यहाँ पर मेरे पास इस तरह से ये कटआउट्स है मिरर के, मतलब ये कोई शेप नहीं है। ये मिरर्स ना मैंने किलो के भाव से लाए थे, तो इसमें कुछ ना डैमेज पीसेस भी आते हैं, तो इस तरह से ये पीसेस मैंने साइड में निकाल कर रखे थे। अब उन्हीं पीसेस को मैं यहाँ पर लगा दे रही हूँ। तो बेसिकली मैं यहाँ पर ना Mosaic Art बनाने वाली हूँ इस कार्डबोर्ड के ऊपर, और जिसके लिए हमें चाहिए होता है एक पेस्ट, वो भी मैं इसके बाद बनाऊंगी जब ये मिरर्स का वर्क कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से हमें मिरर लगाने हैं ना कि थोड़ा-थोड़ा गैप भी दिखना चाहिए और बहुत ज़्यादा गैप भी नहीं दिखना चाहिए। तो जितना भी गैप है उनको मैं कवर कर दूंगी मिरर के साथ, और जब हम इसके ऊपर पेस्ट अप्लाई करेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगने वाला है। और बड़े-बड़े अगर आप गैप छोड़ते हो तो वो पेस्ट अच्छे से यहाँ पर नहीं स्टिक होगा, क्योंकि गैप बहुत ज़्यादा है इसलिए वो अनइवन भी लग सकता है। तो चलिए इसके लिए जो पेस्ट लगता है वो बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में ले ली है वाइट सीमेंट, और आपके पास नहीं है वाइट सीमेंट तो आप वॉल पुट्टी या फिर सिरामिक पाउडर, पीओपी पाउडर कुछ भी ले सकते हैं। बट मुझे वाइट सीमेंट काफ़ी अच्छी लगती है, वो फटाफट से लग जाती है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी रहती है। पीओपी के साथ ऐसा नहीं है, मुझे पीओपी के साथ काम करना इतना अच्छा नहीं लगता है तो मैं उसे नहीं यूज़ करती हूँ। और वाइट सीमेंट में यहाँ पर देखिए मैंने कलर मिला दिया है। इसके अंदर दो से तीन चम्मच ही पानी हम ऐड करेंगे, ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे।
और एक अच्छी कंसिस्टेंसी का पेस्ट हम बना लेंगे। और इसे ना बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना है ताकि आपका जो diy है उसमें क्रैक बिल्कुल भी ना आए। और इस तरह से देखिए इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा पेस्ट ये जो है रेडी हो जाएगा। वाइट सीमेंट या फिर वॉल पुट्टी आप यूज़ कीजिए, बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल भी जाएगी और काफ़ी चीप रेट में आपको ये अवेलेबल हो जाती है। तो देखिए मिरर ये लगाने के बाद कितना ही अच्छा लग रहा था। और अगर आप चाहे तो एज इट इज़ भी रख सकते हैं, बट नीचे कोई बेस कलर दीजिए अगर इस तरह से आप ये पेस्ट वगैरह नहीं लगाना चाहते हैं। तो इसे बोलते हैं मोज़ाइक आर्ट, जो कि मुझे बहुत पसंद आता है ये मोज़ाइक आर्ट और मेरा बहुत फेवरेट है, मुझे इसके साथ काम करना बहुत अच्छा लगता है। और इनकी खासियत ये है कि ये बनने के बाद इतने अच्छे लगते हैं, तो अगर आप इन्हें अपने घर में लगाते हैं ना तो आपको कॉम्प्लीमेंट ही मिलते हैं कि यार ये आपने मंगवाया कहाँ से है या फिर बनाया तो बनाया कैसे है। तो ये बहुत कॉस्टली आपको बाहर मिल जाता है अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं इस तरह के महंगे diy. बट हमने देखिए कितने कम रेट में घर में बना लिए हैं। ये कुछ मिरर्स है जो मुझे डेढ़ सौ या फिर दो सौ रुपये पर केजी मिले हैं। और जो ये वॉल पुट्टी है ये तो फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ की मिल जाती है आपको पर केजी। तो आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि कितने कम ही बजट में हमारा ये expensive looking DIY decor piece बनकर रेडी हुआ है। चार सौ या फिर पाँच सौ रुपये लगे होंगे इन सभी को बनाने के लिए। और इस वॉल पुट्टी पेस्ट को मैंने लगा दिया, दो से तीन घंटे के लिए रख दिया है। और अब ना इसे हल्के हाथों से हम निकालेंगे, वो भी गीला कपड़ा या फिर स्पॉन्ज आप लीजिए और उससे ना एक एक मिरर को थोड़ा सा घिसना है आपको, अगर नहीं निकलता है तो आप चाहे तो नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं जहाँ जहाँ पर वाइट सीमेंट ज़्यादा लगी है, और उसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए। मगर आपको इतना ही ध्यान रखना है कि ये तुरंत प्रोसेस नहीं करनी है, कम से कम ये वाइट सीमेंट या फिर जो भी आप वॉल पुट्टी लगा रहे हैं उसको लगाने के तीन घंटे चार घंटे बाद आप ये प्रोसीजर करें, तब ये आराम से निकल जाती है। धीरे धीरे आप निकालिए और देखिए कितने शाइनिंग कर रहे हैं ये मिरर्स। और देखिए अब मैं इसको ड्राई कर लूँगी और अच्छे से क्लीन कर लूँगी। और ऊपर का साइड का जो उसका पोर्शन है उसे हाइड करने के लिए मैंने ली है यहाँ पर मोल्डेड clay. उसको बहुत ही पतला सा हमें रोल कर लेना है इस तरह से देखिए। और अब इसकी ना एक डोरी बनाकर नीचे लगा देनी है। तो नीचे मैं सिंपल सा ही लगा रही हूँ और ऊपर के साइड में इस तरह से देखिए इसको ट्विस्ट करना है और इस तरह का एक शेप बन जाएगा। तो ये दिखने में ना काफ़ी अच्छा लगता है। और ऊपर इस तरह से अगर हम लगाएंगे ना तो काफ़ी अच्छा लगेगा, बॉर्डर एक क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं फेविकॉल की मदद से इसे स्टिक कर दूंगी और इसे भी ना थोड़ी देर के लिए ड्राई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि clay को अच्छे से अगर हम ड्राई कर लेंगे ना तो इसके ऊपर पेंट कर सकते हैं। तो देखिए ऊपर से और एक प्लेन लेयर मैंने लगा दी है और नीचे से देखिए जो मैंने clay लगाई थी उसके ऊपर ना नाइफ से कुछ टेक्सचर बना लिया है।
और वाइट कलर के साथ ना मैंने पेंट कर दिया है इस clay और ये जो वुडन पीस मैंने लगाया था इसके नीचे, उसे भी मैं अच्छे से पेंट कर दूंगी। आप चाहे तो दूसरा कोई लाइट कलर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने सोचा था इसको मैं वाइट ही रखूँगी ताकि ये काफ़ी क्लासी लगे। और फटाफट से इसे पेंट करके ना अब देखते हैं इसका फाइनल रिज़ल्ट। और इसी के साथ ना जो ऊपर का अंदर का पोर्शन है ना, उसको भी मैं वाइट कलर के साथ पेंट करूँगी। जब भी हम इसमें फ्लावर रखेंगे तो साइड से ना ये ख़राब ना दिखे। तो चलिए अब देखते हैं इसका फाइनल रिज़ल्ट। तो चलिए बढ़ते हैं सेकेंड diy की तरफ, जो कि अगेन एक एक्सपेंसिव diy है, यानी कि मैं अगेन बनाने वाली हूँ मोज़ाइक आर्ट, जो कि आप मार्केट में जाओगे ना तो इस तरह के मोज़ाइक आर्ट आपको काफ़ी महंगे मिलते हैं। तो आज मैं इसे घर पे ही बनाने वाली हूँ और वो भी काफ़ी अफोर्डेबल। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या-क्या चीज़ें लगती हैं। तो सबसे पहले जो बेस है वो मुझे यहाँ पर लोकल शॉप में मिल गया था कुछ ट्वेंटी रुपीज़ में, और मिरर भी ये कुछ मुझे ट्वेंटी रुपीज़ का मिला है। ये मिरर्स जो है छोटे-छोटे लीफ के शेप के, वो मुझे मिले हैं ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के। और अब मैं इन्हीं से ही एक बहुत ही एक्सपेंसिव लुकिंग DIY आइडिया आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो जिसके लिए मैंने सेंटर में जो मिरर है उसको पेस्ट कर दिया है और ये एक ही तरह के मिरर्स मैं इसके ऊपर लगाने वाली हूँ। तो मोज़ाइक आर्ट के लिए ना आप अलग-अलग different different size and shape के मिरर्स भी ले सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन यहाँ पर बना सकते हैं। बट ये DIY थोड़ा सा अलग होने वाला है क्योंकि इसमें मैंने सिर्फ एक ही तरह का मिरर यूज़ किया है और ये बहुत ही ईजी और सुंदर लगता है। तो फटाफट से इसे बना लेते हैं। अगर आपको भी इस तरह का मोज़ाइक आर्ट बनाना है और आपके पास बहुत ज़्यादा मिरर्स नहीं है तो आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही सिंपल, सोबर और क्लासी लुक देता है। तो मिरर्स को मैंने लगा दिया है और इन्हें ड्राई करने के लिए छोड़ दिया है। अब इसके लिए जो पेस्ट लगता है वॉल पुट्टी का, ये एक्चुअली मेरा पिछला DIY जो था उसका बचा हुआ पेस्ट है, उसमें मैंने ऐड कर दिया है येलो कलर और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन मिरर्स के ऊपर अप्लाई कर देंगे। इतना आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इस तरह का मिरर DIY बनाते हो तो मिरर को बहुत अच्छी तरीके से स्टिक करें और इसी के साथ ना उसको बहुत अच्छी तरीके से ड्राई भी करें, क्योंकि जब इस तरह का पेस्ट आप लगाते हो ना तो कभी-कभी चांसेस होते हैं कि वो मिरर निकल कर आते हैं, इसलिए आप मेक श्योर कीजिए कि मिरर काफ़ी अच्छे से सूख चुके हैं। तो अब देखिए ये पेस्ट को आप चाहे तो किसी भी फ्लैट सरफेस से लगा सकते हैं। अब मैंने तो पहले हाथों से ही लगा दिया है क्योंकि मुझे ना हाथ लगाए बिना काम होता ही नहीं है मेरा, तो मैंने इसे अच्छे से पहले हाथों से लगा दिया है।
इसके बाद ना आपको कोई भी फ्लैट ऐसी चीज़ लेनी है और उससे इसको अच्छे से क्लीन कर लेना है एक्स्ट्रा पेस्ट। और एक घंटे के बाद ना मैंने स्पॉन्ज लिया था गीला, उससे इसको क्लीन कर लिया और फिर इसे ड्राई करने के लिए छोड़ दिया। अब यहाँ पर देखिए चार से पाँच घंटे के बाद मैं अगेन यहाँ पर स्पॉन्ज यूज़ कर रही हूँ गीला और उससे इसे क्लीन कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने ईजीली एक्स्ट्रा जो भी यहाँ पर वॉल पुट्टी थी वो निकल चुकी है और हमारा diy कितना ही सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से आप मिरर DIYs बनाइए और अपने घर को डेकोरेट कीजिए। तो आपको कैसे लगे हैं ये आज के DIYs मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो आज के ये DIYs आपको अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और DIYs के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.